जैसा कि सभी लोग जानते हैं कि पिछले 24-36 घंटे से जो लगातार बारिश हो रही है उसका असर किसानों की फसल पर क्या पड़ा है आप खुद ही अनुमान लगा सकते हो कि इतनी बारिश होई सब पानी पानी हो गया लेकिन इस पानी को निकालने के लिए एक खेश से दूसरे खेश में निकालना भी बढ़ रहा है तो दूसरे खेट वाले किसान भाई भी अपना गर्मा गर्मी दिखा रहे हैं लेकिन वो दिखाए नहीं यह सब के उपर संकट है एक दो दिन की बात है सारा पानी आप निकल ज लेकिन जो मैं दखाने जा रहा हूं भारी से भारी प्रकोप पानी का जो अपने आप तिन तिन पर उपर होके निकल रहा है जो आप इस वीडियो की माध्यम से देख रहे हैं यह हकीकत है यह किसी की कॉपी हुई वीडियो नहीं है और आप देख सकते हूँ मैं आपको दखा रहा हूँ यह हमारा खेतों पर बना हुआ मकान जो बस लगभग डूबने ही वाला था उन्तों परमात्मा की किरपा है जो बारिस बंद हो गई लेकिन फसल डूबने की कगार पर यह देखो जो धानों के बीच की मेर्ड थी वो भी डूब चुकी है पानी निकल तो रहा है लेकिन कम नहीं हो रहा है यह सब पीछे से आ रहा है यह देखो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा सेयर करें किसी के साथ लड़ाई जगड़े की कोई संभावना नहीं यह तो प्रति का सब्सक्राइब हमारे खेतों के पास एक मंदर भी है हुआं उपक्षा हुआं पास हुआं यह तो चश्ण के अ